जवहरं रंगमंच पर आयोजित गारह बेस टू गूल्ड विशयब पर चार दिवसित सैमिनार का आज समापन कारिक्रम आयोजित किया गया जरान सैमिनार के मुख्य वक्ता श्री सीच श्रीनिवासन ने प्रेजंटेशन के माध्यम से बताया कि किस प्रकार छोटे छोटे प्रयासों से SLRM सिस्टम को सफ़न मनाया जा सकता है उन्होंने कहा किसकी शुरुवात घर से ही की जा सकती है यदि हम जैविक कच्रे को अलग-अलग एकतरित करते हैं तो उनका प्रत्थकरन किया जाना आसान हो जाता है घरों, शहरों, संस्थानों वा फैक्टरियों से निकलने वाले कूडे का सही तरीके से प्रबंदन ना होना बड़ी समस्या है आज भी लोग जागरुकता के आभाव में खूडा अथ्वा अक्षिष्ट जहां तहां फेक देते हैं इस आदत को हमें बदलना होगा वहीं गार्बेज टू गोल्ड विश्या पर चार दिवस्या सेमिनार के अंतिम दिन शुकरवार को न्यायपाली का अधिवक्ता सहित बड़ी संक्या में शेहरवासियों ने भाग लिया अजमेर स्मार्ट सिटी एवं नगर निगम अजमेर मिलकर के ठोश कच्रा एवं तरल कच्रे पर एक चार दिवस्या सेमिनार का आयोजन कर रहे हैं जिसको स्री शी निवासन साहब संबोधित कर रहे हैं जो की मुख्य वक्ता के रूप में है और ये Ministry of Housing and Urban Affairs में Government of India के Resource Person के रूप में नॉमिनेट किये वे हैं और उनके द्वारा ये जगे जगे पर बताया जा रहा है कि हम किस तरह से कम से कम कच्रा घर के बाहर बेजें और घर पर ही सेग्रिगेट करें जिससे कि हमें ना सिर्फ कच्रे का भी मुल्य मिले बरन इसके साथ साथ नगर निगम और शहर में भी कच्रा जगे जगे पर कम हो इसके लिए अलग-अलग तरह की विदियां बताई जा रही है किस तरह से सबजी मंडी का कच्रा गायों को खिलाया जा सकता है किस तरह से प्लास्टिक को अलग से अलग अलग करके और किस तरह से उसको बेचा जा सकता है किस तरह हर किसकी की प्लास्टिक का कितना कितना मूल्य है इवन इफ आखरी में सेमिनार के लास्ट में ये प्रैक्टिकल करके भी बताते हैं कि कौन सा कच्रा कहां पर डलना चाहिए जैविक रूप से कच्रा कहां डलना चाहिए ऐ जैविक रूप का कच्रा कैसे डलना चाहिए और किस-किस की कितनी कीमत है तो इस तरह से पूरी तरह से segregate अगर हम कर लेते हैं कच्रे को तो उसको उसका पैसा भी अधिक मिल सकता है तो इसलिए इसका नाम garbage to gold seminar रखा गया है और अज में शहर में इस तरह से इसको साफ करने के लिए आगे बविश्य में हम काम करेंगे तो इसके लिए भी master trainers वगर एक भी ट्रेनिंग नगर निगम की तरफ से बेज़े जाएंगे तो उसके पशाद इसमें कारिया का आगे किया जाएगा घर्मंदिर या शादी ब्याहब किसी भी प्रकार के हवन पूझन की सामगरी के लिए चले आईएे देव्य सेंट जॉन्स स्कूल के सामने वाली कली ब्लू कैसल अजमेर 8769033139 अगर नया वहान खरीदना है तो चले आईए बत्रा बैटरी शोरूम जहां आपको मिलेंगे नए मौरल के इलेक्टरॉनिक स्कूटर साथ ही हो बैटरी इलेक्टरॉनिक स्कूटर अलग अलग कलर के साथ मटेलिक रंगों में उपलब्द साथ ही बहानों के लिए सर्विस सेंटर भी उपलब्द तो देर न करे आज ही संपर करे बत्रा बैटरी भगवान गंज चोहरा अजमेर 9571204206